जी दोस्तों मैं आपको एक ऐसी स्ट्राटीजी दोंगा जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ एक इंडिकेटर यूज करेंगे लेकिन प्रॉमिस करेंगे आप रूल ब्रेक नहीं करेंगे रूल ब्रेक नहीं करेंगे आप एक इंडिकेटर यूज करेंगे और ये डे ट्रेडिंग के लिए आप छोटे लेंथ के साथ यह इंडिकेटर यूज करेंगे और स्विंग के लिए बड़ी लेंथ के साथ इंडिकेटर यूज करेंगे मैं दोनों आपको दिखा रहता हूं यह स्ट्राटेजी है जी ट्रेडिंग विद ओनली मुविंग अबरेज अब आपने 50 डेज म अब अप ट्रेंड में आप यह देखें यह अप्ट्रेंड है ठीक है क्या यह अप्ट्रेंड है मुझे बताएं क्या है आपको पर 10 सेकंड है मुझे बताएं एक यह sideways है ठीक है उसके बाद यह uptrend है इसका मतलब है इस strategy में आप daily chart को जब देख रहे हैं तो आप इस time के अंदर इस strategy को use करके trade नहीं करेंगे इस time के अंदर आप strategy को use करके आप सरफ यहां पर करेंगे और यहां पर करेंगे अगें इच्छोड़ेटे swings को आप follow कर सकते हैं लेकिन this is what I don't want you to focus on right now ठीक है अब हम क्या करेंगे आप देखें कि जब भी condition क्या है जब भी एक strong green candle जब भी एक strong green candle uptrend में moving average 50 के उपर या उशको touch करे तो तब आपने entry लेनी है ठीक है क्या यह strong green candle यहां पर entry लेनी है यहां पर ले सकते हैं आप नहीं ठीक है यहांपर ले सकते हैं? येस मैं भी आपको वजे बताता हूँ ठीक है? अब हम थोड़ा सा जूम इन करते हैं इसनारी जूँओं पर जहां जहां पर मैंने लिख आ इसको डेलीट करते हैं हम अब देखें सबसे पहले ये price price उपर गई सी और उभी है नीचे आई यहां तक आई अब यहां से आगे क्या हो रहा है price मैंने क्या कहा है सिर्फ जब प्राइस उपर होगी सिर्फ जब प्राइस green Moving average की उपर होगी है तो जो नीचे उसमें तो हम इंट्रस्टेट कहां पर होई हैं जब प्राइस ने एक बड़ी सी ग्रीन केंडल ने टाच किया और उसके बाद एक और ग्रीन केंडल बनी घ्रीन केंडल की बॉड़ी जो उसी है वह मूविंग एवरीज के उपर होनी चाहिए ठीक है यहां पर मैं एंटर होंगा और उसके बार आप देखें कितनी प्यारी रैली मिली आपको तो यह देखें स्केंडल के उपर एंटरी क्या बनती है यह लेट से यहां पर क्लोज हुई मार्केट आप आज बैठें आपने बैठ इसकी जो लो थी वो क्या थी लो थी 45.20 ठीक है जी तो लो थी 45.20 ठीक है और मैं इस ट्रेंड में 400 से ज़्यादा लूज नहीं करना चाता लैट से अब आपने खुद से रिस्क अपना डिसाइड करना है कि आप एक ट्रेंड में मैक्सिम्म कितना लूज कर सकते हैं ठीक है जी अब वो बता रहा है कि जी आपका जो 47.20 और आपका जो टार्गेट है वो क्या है जी टार्गेट जागे देखें उस उस स्टॉप लॉस आपका 25 पॉइंट वह आ गया यह और यह भाई एंट्री माइनस स्टॉप लॉस क्यों नहीं कर रहा है 47 और यह मैं गलत एंट्री कर रहा हूं यहां पर एक मिट धर जे इस वाली कैंडल की जहां पर हम एंट्री कर रहे हैं इसको थोड़ा सा और जूम कर लूँ मैं हम इस वाली कैंडल में एंट्री का रहे हैं यह वाली कैंडल में तो इसकी जो लो है वह 45.20 है ओई ना 45 45.20 है ठीक है तो आप देखें कि यहां पर आपका जो स्टॉप लॉस की हाइट है वो दूप नफाइबड है और आपने 52 का अपने टार्गेट लाना आ तो आप देख let's say entry है और आपका क्या कहा रहा है कि 52 में आपका वो होना चाहिए है टारगेट होना चाहिए तो देखते हैं 52 हमारा टारगेट अचीव हुआ है कि नहीं 52 52 यहां पर जा गए हमारा टारगेट अचीव हो गया तो हमने यहां कि यहां पर देखें हैं यहां पर मैं क्या रहा है था को कि एक और ट्रेड्ड़ और एक क्यां ट्रेड आपको मिली यह प्लिया आपको टारगेट अचीव हो गया लेकिन उसके यूज़ु जब आप पैसे बिरहेंगे छाने का भी तरीका तब मेरी वो दिद्द केंडल पैटरन जो मैंने पढ़ाए थे आपको वह आपके काम आएंगे ठीक है अब इदर देखें यहां पर आपके पास एक ट्रेडिंग आती है यह कैंडल स्टिक बनती है प्राइस उपर गई यह देखें हम अभी तक अब ट्रेंड में चल रहे हैं ठीक है अगर हम थोड़ अब ट्रेंड है ठीक है तो इन स्विंग्स का भी आप मज़ा ले सकते हैं लेकिन मेरा मेरी स्ट्रॉंग रिक्मेंडेशन है कि जब प्रॉपर अप्स ट्रेंड आपको नजरा है न तब आपने एंट्री मार नहीं क्योंकि इस रफ एक इंडिकेटर से आप कर रहे हैं तो थीक है जी अब हम इसको लेट से मार्केट चाल रही है आपको नजरा आ रहा हो कि जी मार्केट चाल रही है और मेरी मुविंग एवरेज अप्ट्रेंड में है ठीक है और अब प्राइस की जो कैंडल्स हैं वो भी जो कैंडल्स हैं वो भी अप्ट्रेंड के गरीब आगी है ठीक है, for example, मैं इसको और कट करता हूँ, डेटा को, क्यूंकि हमें बाइ, बाइ सिगनल पहले ही मिल रहा है, यह देखें, लेट से आप, आप यह देखें, कि, आप, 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 अप्ट्रेंड में आपकी मार्केट चाल रही है, और आपने कहा कि, यहाँ पर प्राइस थी, यहाँ पर तो मैंने ने खरीदना था, अब यह वापस आ गई है, आपकी मूविंग एवरिज के करीब, तो मूविंग एवरिज के जब करीब आई है, तो हम दे है, यहाँ दिस इस माई एंट्री, आज मैं एंटर होंगा है, ठीक है, आप कहते हैं, जी मेरी केंडल का ओपन था 52.5, और क्लोज था जी, इसका क्या, क्लोज था 54.10, तो मैं क्लोज लिखोंगा, जी मेरी केंडल का 54.10 है, और उसके बाद, यह मैं आपको लाइव ट्रेड क और आपका जो बाटम ऑफ दे कैंडल है, वो लो था 52.50, अगर आपने और सेफटी करना है, तो उससे एक कैंडल जो पिछली है, उसका जो बाटम है, वो पकड़ लें, ठीक है, अगर आप इतना रिस्क रहे ले सकते हैं, तो अगर आप, फिर आपका ना, स्टॉप लोज ट और इसका लोवर सब से गाम है, वो वला उठाले, ने डोनों कैंडल में से इसली का लोवर सब से काम है वो है, जी, लो 51.50, तो 51.50, मैं कैसे डूड़ता हूँ ये लोवर हाई, मैं बार बार बता चुका हूँ, कि जब भी आप किसी कैंडल पे ले ले के जाते हैं, तो ये उपर आपको यह नंबर नजर आ रहें लिखे हुए ठीक है अब में जो कहता है कि इस वाली ट्रेड में मैं एक हजार लूज कर सकता हूं ठीक है जी मैं लूज करने के लिए रैडी हो गर स्टॉप लॉस इट होता है तो वह कहता है जी आपने टोटल 332 शेर उठाने है टोटल इंवेस्मेंट आपकी 17000 क्राउंड की होगी उसमें आप 2000 क्राउंड प्रॉफिट बनाएंगे जो के दिस डिवाइड बाइड बाइड देस वो कितना बनता है तकरीबन 11% आपका प्रॉफिट आया है एक गैरा पर्षंट ठीक है जी तो 11% इस नौत वेरी गूड इस नौत बैड मार्जन इस वेरी वेरी गूड मार्जन ठीक है तो यह ट्रेड़ आप ऐसे करेंगे अब देख नेपर है यहां पर और हमारा तार्गेट किया बता ह्यांकि एकर टार्गेट घटने एतने में मैं खरीदा 54 स्टॉप लग सिफ्टी वनका औरक परूएग यहां पर जाकर बेंगा Tech Transport को चीफ करता था यह नहीं करता मुझे झागल प्राइस गई ऊपर निचे आई निचे आई फिर उपर गई ते निचे आई और यहाँ पर हमारा टार्गिट अचीव हो गया तो कहां पर हमने यहां पर बाय किया था कितने दिन लगे यह अपने के लिए एक तरीका यह देखेंगे भी होता है रूलर पकड़के आप ये करेंगे तो दिखा रहा है 11 बार्स कितना दिन लगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा ग्यारा दिनों में आपके सत्रह दार लगा आगे दो दार करा उनको माई तो इसमें एक और आपको मैं अच्छा अब ये तो हो गई स्विंग ट्रेडिंग के लिए ठीक है अब मैं आपको यही स्ट्रेटिजी दिखाता हूं डे ट्रेडिंग के लिए जिसो मेरे जो क्रिप्टो वाले भाहिया ना उन्लों के लिए बड़े वह इंट्रस्टिंग होग तो मैं आपको वो आपको बताता हूं अगली वीडियो में